अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं rajshahikachori, जिसके लिए हमें maida चाहिए होगा 1cup, suji हमें चाहिए होगी 1/4 cup, baking soda हमें चाहिए होगा 3 चुटकी और नमक हमें चाहिए होगा हस्ब ज़रूरत। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे पानी के साथ गूंदेंगे। इसकी डो ज़्यादा सख्त और ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। ये हमारी डो तैयार है। इसको ढक के 20 मिनट के लिए साइड पे रख देंगे। 20 मिनट के बाद इसको 3 हिस्सों में तकसीम कर लेंगे और थोड़े से maida के साथ इसको बेलेंगे। इसकी रोटी ज़्यादा पतली और ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। इसको हम बेलेंगे। लीजिए, हमारी रोटी तैयार है। इसको गरम ऑयल में लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। इसको थोड़ा थोड़ा से प्रेस करेंगे। जैसे जैसे हम लोग इसको प्रेस करेंगे ये फूलना शुरू हो जाएगी। देखिए, ये परफेक्ट rajshahikachori बनी है। इसको पलट के दूसरी साइड से भी इसको फ्राई करेंगे। जब ये फ्राई हो जाए अच्छी तरह से तो इसको प्लेट में निकाल लेंगे। इसकी असेंबलिंग के लिए बहुत सारी चीज़ें चाहिए होंगी जो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले जो हम लोग चीज़ें इस्तेमाल करेंगे वो है पकौड़ियाँ, जिसको bondiyan भी कहते हैं, सोक्ड सफ़ेद चने बॉइल्ड, boiled potatoes chopped, ये रमज़ान में बहुत अच्छी लगती है रेसिपी और स्पेशली गर्मियों में। चॉप्ड टमाटोज़ डालेंगे अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। जो चीज़ आपको इनमें से पसंद नहीं है वो आप स्किप कर सकते हैं। Onion chopped, green chillies chopped, chaat masala डालेंगे अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, कम या ज़्यादा। imli ke chatni डालेंगे, dahi डालेंगे podina chatni के साथ। Dahi में थोड़ी सी podina chatni के साथ इसको मिक्स करके वो डालेंगे। उसके बाद सादा dahi डालेंगे थिक।
उसके बाद सबसे आखिर में हम लोग डालेंगे annar के दाने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। ये हमारी rajshahikachori तैयार है। इसमें थोड़ा सा अगर आप चाहें तो papri भी डाल सकते हैं, जिसको हम लोग निमको भी कहते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, share कीजिए। अल्लाह हाफिज़।